नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Gyandeep Hindi YouTube channel पर। तो मिड डे मील वर्कर्स मानदेय को लेकर आ चुका है सबसे बड़ा आदेश, जहां रसोइयों के लिए आई चार बड़ी खुशखबरी। तो आज की यह वीडियो आप सभी के लिए महत्वपूर्ण होने जा रही है, जहां सरकार ने अभी अभी लिया बड़ा फैसला, वहीं रसोइयों को इसका बड़ा फायदा अब मिलने जा रहा है। जहां रसोइयां लगातार मांग कर रही हैं मानदेय को लेकर और वहीं संपूर्ण मांग पूर्ण को लेकर, वहीं सरकार ने अभी अभी एक और बड़ा फैसला आप सभी कर्मचारियों के हक पर सुना दिया है। तो रसोइयां लगातार मांग कर रही हैं, वहीं सरकार ने आज बड़ा फैसला आप सभी के लिए यह वीडियो महत्वपूर्ण है। तो बने रहे हमारे इस यूट्यूब चैनल के साथ। पहली बार जुड़ने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब, वीडियो को भी लाइक, अपने अन्य दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी को इस योजना का अधिक लाभ मिल सके। तो बात करें जहां हिमाचल प्रदेश से अच्छी खबर, जहां लाखों वर्करों को इसका बड़ा फायदा, जहां स्कूलों में हर साल दो साल बाद बदले जाएंगे मिड डे मील प्रभारी, सरकार ने लिया बड़ा फैसला। तो बात करें पहली से आठवीं कक्षा के साढ़े पाँच लाख विद्यार्थियों को इस योजना के तहत दोपहर का भोजन दिया जाता है। इस योजना के नए निर्देश के हिसाब से के बारे में एक्शन टेकन रिपोर्ट को गूगल सीट पर तलब किया गया है। तो जी हाँ फ्रेंड, सही सुना आपने कि जो एक्शन टेकन रिपोर्ट है उसे गूगल सीट पर यहाँ पर तलब किया गया है, इसे सरकार को भेज दिया गया है। तो आप सभी के लिए अच्छी खबर, जहाँ मिड डे मील योजना के तहत रसोइयां कार्य कर रही हैं। इस फैसले से राज्य सरकार ने यह फैसला इस योजना में पारदर्शिता लाने के मद्देनजर लिया गया है। पहली से लेकर आठवीं कक्षा के साढ़े पाँच लाख विद्यार्थियों को इस योजना के तहत दोपहर का भोजन दिया जा रहा है। ऐसे में यह निर्णय आप सभी के लिए आ, आपके हक पर बहुत बड़ा निर्णय कहा जा सकता है। जहां बात करें इसे सरकार को भेजा जा चुका है और राज्य सरकार के प्रारंभिक शिक्षा निर्देशक घनश्याम चंद्र ने इस संबंध में सभी उपनिदेशकों को संबंधित आदेश जारी किया है। यह आदेश प्रारंभिक शिक्षा और उच्च शिक्षा के उपनिदेशकों को दिए गए हैं, जो जिले में विभाग का कामकाज देख रहे हैं। तो इसको उच्च अधिकारियों को इसका निर्णय लेने को सौंप दिया है और उपनिदेशकों को दे दिया गया है। और इसमें कहा गया है कि पी एम पोषण स्कीम यानी मिड डे मील योजना को स्कूलों में पारदर्शिता में लागू लाने लागू किया जाना चाहिए। यह तय किया गया है कि आगे से दो साल बाद के रोटेशन के बाद मिड डे मील शिक्षक प्रभारी को तलब किया जाएगा। तो जी हाँ फ्रेंड्स, यह नियम केवल उस स्कूल में लागू नहीं होंगे जहां पर अकेला शिक्षक है। इसमें यह भी स्पष्ट किया गया है कि अगला मिड डे मील शिक्षक प्रभारी अपना मोबाइल नंबर इस योजना में टो टोल फ्री नंबर पंद्रह पाँच सौ चौवालीस पर पंजीकृत करवाएगा। इस पत्र में यह भी कहा गया है कि कुछ मिड डे मील जो योजना के बारे में जानकारी जारी जो निर्देशकों निर्देशों की ठीक से अनुपालना नहीं कर सक कर रहे हैं, इसे सरकारी स्तर पर गंभीरता से लिया गया है। जो स्कूल में इस पर संबंध में जारी दिशा निर्देशों को लागू नहीं करेगा। तो आप सभी के लिए यह साफ तौर पर कहा गया है कि जो स्कूल में इस संबंध में जारी दिशा निर्देशों को लागू नहीं करेगा, ऐसे स्कूल प्रभारियों के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाएगी। यानी कि समय पर रसोइयों का मानदेय न देना और वहीं रसोइयों से अधिक कार्य करवाना, उस अधिकारी का पैसा न देना, साथ में जो मिड डे मील वर्करों का जो बजट है वह समय पर पास न होना, यदि इस तरह से यह खामियां पाई जाती हैं तो इन सभी को अब दूर किया जाएगा और प्रभारी को बदलकर अब रसोइयों के लिए बड़ी अच्छी खबर कि जल्द ही उनका जो मानदेय है जल्द उनके अकाउंट में सरकार की तरफ से पहुंचाया जाएगा। वह सभी सुविधाएं रसोइयों को दी जाएगी जो अभी तक रसोइयों को नहीं दी जा रही थी। तो आप सभी के लिए काफ़ी अच्छी खबर थी, गुड न्यूज़ थी आप सभी के लिए। तो आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को भी लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने अन्य दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें ताकि सभी को इस योजना का अधिक से अधिक लाभ मिल सके। तो मिलते हैं आप सभी को इसी तरह की नई लेटेस्ट अपडेट के साथ। तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। Thank you, bye bye and take care.